deepikapadukone को फिल्म इंडस्ट्री में अपने खुद की मेहनत और लगन से सफलता पाने के लिए जाना जाता है और वो आज इंडिया की one of the most popular celebrity हैं। इन्होंने अपनी शानदार एक्टिंग से हर किसी के दिल में जगह बनाई है। दीपिका पादुकोण ने अपने शुरुआती समय में कभी भी ये नहीं सोचा था कि वो एक्टिंग के फील्ड में अपना कदम रखेंगी, क्योंकि वो एक टाइम पर नेशनल लेवल पर बैडमिंटन प्लेयर थीं। 5 जनवरी 1986 को डेनमार्क में दीपिका का जन्म हुआ। उनके पिता का नाम प्रकाश पादुकोण है, जो कि एक मशहूर बैडमिंटन प्लेयर हैं। भले ही दीपिका का जन्म डेनमार्क में हुआ, लेकिन जब वो 1 साल की थीं तब उनका पूरा परिवार बेंगलुरु शिफ्ट हो गया। माउंट कैरमल कॉलेज से दीपिका ने अपनी शुरुआती पढ़ाई की और अपने पिता को देखते हुए उन्होंने बचपन से ही बैडमिंटन खेलना शुरू कर दिया था और टाइम बीतने के साथ ही दीपिका नेशनल लेवल पर खेलने वाली प्लेयर बन गईं। इसके साथ ही उन्होंने आगे चलकर इंदिरा गांधी ओपन यूनिवर्सिटी से बीए करने के लिए एडमिशन लिया और यहाँ पर उनका इंटरेस्ट मॉडलिंग की तरफ बढ़ा और इसके बाद उन्होंने मॉडलिंग में अपना करियर बनाने का सोचा। दीपिका पादुकोण 8 साल की उम्र में एक चाइल्ड मॉडल के तौर पर एक एड में नजर आई थीं। उन्होंने साल 2004 में मॉडलिंग की शुरुआत की और उस टाइम पर उनके टीचर प्रसार विदापा रहे और साल 2005 में दीपिका ने पहली बार लैक्मे फैशन वीक रैंप पर अपना जादू दिखाया। एक मॉडल के तौर पर दीपिका साल 2006 में लोगों के बीच पॉपुलर हुई, जब उन्होंने किंगफिशर कैलेंडर के लिए एक फ़ोटोशूट किया और इसी साल उन्हें मॉडल ऑफ the year का भी अवार्ड मिला और इसी के साथ ही उन्होंने एक कन्नड़ फिल्म ऐश्वर्या से उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की। इसके बाद bollywood में करियर बनाने के लिए 21 साल की उम्र में दीपिका अपनी आंटी के साथ मुंबई में रहने लगी। मुंबई आने के बाद उन्होंने हिमेश रेशमिया के एल्बम में काम किया, जिसका नाम था नाम है तेरा। उन्होंने अपनी शानदार एक्टिंग से लोगों का ध्यान अपनी तरफ आकर्षित किया। इस एल्बम के आने के बाद दीपिका को फिल्मों के ऑफर आने लगे। उस टाइम पर दीपिका अपने आप को एक अच्छी एक्ट्रेस नहीं मानती थी, जिस वजह से उन्होंने अपनी एक्टिंग स्किल्स को और बेहतर बनाने के लिए अनुपम खेर की फिल्म एकेडमी में एडमिशन लिया और फिर वहाँ से एक्टिंग सीखकर खुद के अंदर जो भी कमियाँ थीं उसे पूरा किया। डायरेक्टर फराह खान ने हिमेश रेशमिया का वो वीडियो देखकर दीपिका पादुकोण को ओम शांति ओम मूवी में सुपरहिट शाहरुख खान के साथ को एक्ट्रेस लेने का फैसला किया। इस मूवी में उनकी एक्टिंग को लोगों ने खूब पसंद किया और इस फिल्म के लिए दीपिका पादुकोण को filmfareaward for best female debut का अवार्ड मिला। ओम शांति ओम 2007 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी और अपनी पहली मूवी आने के बाद से दीपिका ने साबित कर दिया कि वो अपनी एक्टिंग से इस इंडस्ट्री पर राज करेंगी।
साल 2008 में उन्होंने बचना ए हसीनों, साल 2009 में Chandni Chowk to China, Billu Barber, Love Aajkal, साल 2010 में लफंगे परिंदे और ब्रेक के बाद जैसी लगातार सुपरहिट फिल्में करी। Deepika one of the highest paid actress में से एक हैं। साथ ही दीपिका पादुकोण ने XXX return of XXX cage Hollywood में भी अपना डेब्यू किया। इसके बाद बाजीराव मस्तानी, पद्मावत और रामलीला में दीपिका और रणवीर सिंह की एक्टिंग को लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया। इसके बाद 14 नवंबर 2018 को रणवीर सिंह और दीपिका पादुकोण ने इटली में शादी कर ली। ऐसी ही प्रेरणादायक कमाल वीडियोस के लिए देखते रहे Kamaal Zindagi. Please like, share and subscribe.